घोटाला नहीं। ये अंतर है जिस अंतर को पूरे देश ने समझा है और यहाँ हिमाचल प्रदेश में हमारे विपक्ष के मित्रों को भी समझाना होगा। आज हमारे देश के प्रधानमंत्री विदेश जाते हैं, दुनिया उनकी एक झलक पाने के लिए तरसती है। और एक वक्त Congress के राज में 10 साल तक प्रधानमंत्री रहे, विदेश जाते थे, ना जाने का पता लगता था, ना आने का उनका पता लगता था, क्योंकि कोई महत्व उनको नहीं दिया जाता था। देश का महत्व अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर बहुत निम्न स्तर पर चला गया था। यह दुर्भाग्यपूर्ण परिस्थिति है। भाई और बहनों, जहाँ हिमाचल प्रदेश में हम इन दिनों में देख रहे हैं Congress की बातों को, घोषणा कर दी कुछ नेताओं ने कि हमारी सरकार आएगी तो हम जयराम की सारी स्कीमों को बंद कर देंगे। हमने बुजुर्गों के लिए 60 साल के ऊपर बुजुर्गों के लिए पेंशन का प्रावधान किया तो Congress सत्ता में आएगी तो कह रहे हैं कि हम हम जयराम की स्कीमों को बंद कर देंगे। यानी कि वो चार लाख लोगों को पेंशन देते थे, जयराम आज सात लाख लोगों को, बुजुर्गों को पेंशन दे रहा है हिमाचल प्रदेश में। वो 400 करोड़ खर्च करते थे हिमाचल प्रदेश में, मैं 1300 करोड़ रुपए हिमाचल प्रदेश में उन बुजुर्गों की सेवा के लिए खर्च कर रहा हूं, क्योंकि बुजुर्गों के बिना दुनिया दुनिया अधूरी है, मैं ये कहना चाहता हूं। हमने हिमाचल प्रदेश में गरीब लोगों के इलाज के लिए हिमकेयर की शुरुआत की। पचास साल सत्ता में Congress पार्टी रही, गरीब आदमी बीमार होने पर विवश हो जाता था घर गिरवी रखने के लिए, घर जमीन बेचने के लिए, क्योंकि उसके पास इलाज के लिए पैसा नहीं होता था। हमने कहा यह नहीं होना चाहिए, अगर कोई गरीब आदमी बीमार होता है, बीमार जब होता है उसके इलाज का इंतजाम करना चाहिए, यह सरकार की जिम्मेवारी है। पहली बार हमारी सरकार ने हिम केयर की शुरुआत की। आज कोई आदमी अगर बीमार होता है, सबसे पहले वो हिम केयर का कार्ड जेब में ढूंढ करके डालता है, उसके बाद हॉस्पिटल में गाड़ी में बैठ करके पहुंचता है, क्योंकि उसे मालूम है कि इससे मेरा इलाज होगा। और Congress कह रही है कि हम सत्ता में आएंगे तो हम बंद कर देंगे। वो चाहते हैं कि गरीब आदमी अगर बीमार हो जाए वो तड़प तड़प करके मर जाए, इस दुनिया से चला जाए।
हमने हर घर को गैस का चूल्हा दिया। Congress सत्ता में इतने लंबे समय तक रही और हमने हिमाचल प्रदेश में जहां प्रधानमंत्री नरेंद्र भाई मोदी जी ने उज्ज्वला योजना की शुरुआत पूरे देश के लिए की, वहां हमने गृहिणी सुविधा योजना की शुरुआत की। हमने हिमाचल प्रदेश में तीन लाख इकतीस हजार से ज्यादा चूल्हे, गैस के चूल्हे घर घर में पहुंचाए। कोई आदमी अगर यहां हाथ खड़ा करे कि मेरे घर में गैस का चूल्हा है, चूल्हा नहीं है, तो हम कल उसको घर में गैस का चूल्हा पहुंचा देंगे। लेकिन मैं ये जरूर कहना चाहता हूं, Congress के नेता कह रहे हैं कि हम आएंगे तो हम बंद कर देंगे, गैस का चूल्हा भी बंद करेंगे। क्या करेंगे? गैस, गैस का चूल्हा घर से उठा के ले जाएंगे रसोई से। ये सोच है उन लोगों की काम करने की, आप अंदाजा लगाइए। हमारी सरकार ने यह तय किया कि अगर महिलाओं की संख्या 50% आबादी का है तो ऐसे में उनके बारे में सोचना चाहिए। तो हमने सोच करके घोषणा की, हमने जुलाई के महीने में जो है 30 तारीख को हमने शुरुआत की, 30 जून को धर्मशाला से, कि जितने भी हमारी माताएं बहनें हैं उनमें बसों में आने जाने का किराया आधा लिया जाएगा, आधा नहीं लिया जाएगा। और Congress वाले कहते हैं कि हम आएंगे तो वापिस लेंगे। अब तय करो माताएं बहनें क्या करना चाह रही हैं। गैस का चूल्हा वापिस जाना चाहिए क्या? जोर से बोलिए ना, नहीं जाना चाहिए। क्या बस का किराया फिर से जो है पूरा लेना चाहिए आप लोगों से? नहीं लेना चाहिए। तो उसके लिए महिल-, महिलाओं को, माताओं बहनों को काम करना होगा घर घर में जाकर के कि अगर ये सत्ता में आए तो बस का किराया जो माफ किया हमारी सरकार ने, भाजपा की सरकार ने, उसको भी वापिस लेंगे। गैस का चूल्हा भी उठा करके ले, ले जाएंगे। ये Congress के एक नेता नहीं, अनेक नेताओं ने मंच पर से भाषण दिए हैं। मैं इसलिए इस बात का मैं जिक्र कर रहा हूं। हमने नौजवानों के लिए मुख्यमंत्री स्वावलंबन योजना के अंतर्गत वो अपना कारोबार करे, अपने कारोबार से अपना परिवार के लिए आजीविका कमाए, अपने परिवार के लिए वो रोजगार का साधन अपनाए। हमने कोशिश की और आज मुझे इस बात की खुशी है कि हजारों की संख्या नौजवानों में जो है आजीविका योजना के अंदर मुख्य, मुख्यमंत्री स्वावलंबन योजना के अंतर्गत काम करना शुरू किया। और Congress वाले बोलते हैं कि हम आएंगे तो हम वापिस करेंगे। हमने हिमाचल प्रदेश में गांव में रहने वाले सभी पानी के नलकों का जो किराया लिया जाता तो हमने कहा इस किराए को हम छोड़िए, क्योंकि आधे लोग दे रहे हैं आधा नहीं दे रहे हैं, हम किसी से भी नहीं लेंगे। हमने ये तय किया। और Congress वाले बोलते हैं अगर हम आएंगे तो हम सबसे किराया लेंगे।
तो विचार करना पड़ेगा। हमने हिमाचल प्रदेश में यह तय किया कि जुलाई महीने के बाद जो बिजली का बिल आएगा उसमें 125 यूनिट जिस आदमी के घर में खर्च होते हैं उसे उसको कोई बिल नहीं आएगा। उसको कितना बिल आएगा? ज़ीरो बिल आएगा। ज़ीरो बिल का मतलब मैं दावे के साथ कह सकता हूँ, जितने लोग यहाँ पर बैठे हैं, इस महीने का जब जुलाई महीने का जब बिल आएगा तो आपको कितना बिल आएगा? ज़ीरो बिल आएगा, क्योंकि 125 यूनिट हम खर्च नहीं कर पाते हैं। हाँ, किसी के घर में कोई मशीन लगी है, कोई उद्योग लगा है तो ज्यादा खर्च होता होगा, लेकिन घर में बिजली के लिए, इसके लिए जो हम लट्टू जलाते हैं, फैन चलाते हैं, फ्रिज चलाते हैं, उसमें 125 यूनिट से ज्यादा खर्च नहीं होता है। 15 लाख से ज्यादा परिवार जो है इसके लिए लाभान्वित होंगे। और Congress वाले बोलते हैं कि अगर हम सत्ता में आएँगे तो पूरा किराया वसूल करेंगे। तो आप देख लीजिए, इन सारी बातों का जवाब मुझे लगता कि आप सबको देना होगा। और और भाषण दे रहे Congress के नेता कि हिमाचल के लोगों को मुफ्तखोर बना दिया, मुफ्त खाने की आदत डाल दी उनको।
तो हिमाचल के सीएम जयराम ठाकुर संबोधित कर रहे हैं जन सभा को। इस दौरान उन्होंने कहा कि हमने जो योजनाएँ शुरू की हैं उन योजनाओं को Congress बंद करेगी, उनकी सरकार आती है तो ऐसे उन्होंने आरोप लगाए हैं। झंडूता क्षेत्र में सीएम जयराम ठाकुर का संबोधन आप सुन रहे थे। बुलेट।